जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर श्रीधर पाठक जी से संबंधित। वीडियो पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। श्रीधर पाठक जी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पर लेकर आए हैं। तो Self Study Classes ऐप भी आप डाउनलोड कर लें। यहाँ पर आपके लिए हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स उपलब्ध है और हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज भी आपके लिए यहाँ पर उपलब्ध है। बहुत ही कम दामों में अभी ऑफर भी चल रहा है और यहाँ पर सप्ताह में दो दिन जो है ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज हिंदी साहित्य की फ्री करवाई जाती है। तो इस टेस्ट सीरीज से भी अवश्य जुड़ें। तो self study classes play store से डाउनलोड करना है और यहाँ पर श्रीधर पाठक जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि श्रीधर पाठक का जन्म कहाँ पर हुआ था, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका यहाँ पर सही आंसर होगा कि श्रीधर पाठक का जन्म हुआ था कहाँ पर, जोंघरी आगरा आपका राइट आंसर है। विकल्प नंबर यहाँ पर सी सही आंसर है। श्रीधर पाठक का जन्म कब हुआ, तो कब हुआ ये बताना है आपके लिए क्वेश्चन नंबर दो में। तो इनका जन्म हुआ था कब हुआ था, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और बिल्कुल सही राइट आंसर है अठारह सौ इकसठ ईस्वी में। अठारह सौ इकसठ ईस्वी में श्रीधर पाठक का जन्म हुआ था। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार श्रीधर पाठक किस काव्यधारा की कवि हैं? मांसलवाद, छायावाद, स्वच्छंदतावाद या प्रगतिवाद? देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार बताना है तो आपका यहाँ पर स्व-, स्वच्छंदतावाद यहाँ पर राइट आंसर है, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। श्रीधर पाठक की लंबी कविता है, तो क्वेश्चन नंबर चार का सही आंसर बताना है। श्रीधर पाठक की लंबी कविता है तो कौन सी है, तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर है जगत सच्चाई सार आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर होगा। अपने पिता की मृत्यु पर श्रद्धांजलि के रूप में श्रीधर पाठक ने कौन सी रचना की थी, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर पाँच का बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका सही आंसर है आराध्य शोकांजलि आपका राइट आंसर है, विकल्प नंबर यहाँ पर जो डी है वह सही आंसर होगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किस रचना को आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने किस रचना को आधुनिक खड़ी बोली की पहली गद्य पुस्तक मानी है, तो यहाँ पर आपके लिए बताना है। तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर छः का राइट आंसर है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने किस रचना को आधुनिक खड़ी बोली की पहली गद्य पुस्तक मानी है, वह मानी है एकांतवासी योगी को। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सात पूछा है, श्रीधर पाठक की रोला छंद में रचित कृति कौन सी है, एकांतवासी योग है, श्रांत पथिक है, उजड़ा ग्राम है या भरतोत्थान है। तो इनकी जो रोला छंद में रचित कृति है श्रांत पथिक आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। श्रीधर पाठक की कौन सी रचना लावड़ी शैली में रचित है, तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका सही आंसर है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर है कौन सा आठ और आठ का राइट आंसर एकांतवासी योगी। ये जो है लावड़ी शैली में रचित रचना मानी जाती है श्रीधर पाठक जी की। क्वेश्चन नंबर नौ है, श्रीधर पाठक ने पुरानी हिंदी लेखमाला किस पत्रिका में लिखते थे? श्रीधर पाठक ने पुरानी हिंदी लेखमाला पत्रिका जो है किस पत्रिका किस पत्रिका लेखमाला किस पत्रिका में लिखते थे? तो आपका सही आंसर है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर होगा बिल्कुल सही विकल्प नंबर सी नागरी प्रचारणी आपका राइट आंसर होगा। श्रीधर पाठक ने गोल्ड स्मिथ की रचना द हर्मिट का खड़ी बोली में किस नाम से अनुवाद किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया है कि श्रीधर पाठक ने गोल्ड स्मिथ की रचना थी द हर्मिट, इसका खड़ी बोली में अनुवाद किस नाम से किया था? तो एकांतवासी योगी नाम से इन्होंने खड़ी बोली खड़ी बोली में इसका जो है अनुवाद किया था। अगला क्वेश्चन क्या है, श्रीधर पाठक ने गोल्ड स्मिथ की रचना डेजर्ट विलेज का खड़ी बोली में किस नाम से अनुवाद किया है? तो यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर होगा, क्या होगा राइट आंसर? उजड़ा ग्राम। उजड़ा ग्राम आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है, श्रीधर पाठक ने गोल्डस्मिथ की रचना द ट्रेवलर का खड़ी बोली में किस नाम से अनुवाद किया है? ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और क्वेश्चन नंबर बारह है, बारह का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी श्रांत पथिक आपका सही आंसर है। श्रीधर पाठक ने अंग्रेजी साहित्यकार ग्रे की रचना शेफर्ड का हिंदी में किस नाम से अनुवाद किया है? तो देखिए इन्होंने जो अनुवाद किया है, हिंदी में अनुवाद किया है ग्रे की रचना शेफर्ड का, वह किस नाम से किया है? तो गड़रिया आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर सी राइट आंसर यहाँ पर है। श्रीधर पाठक ने अंग्रेजी साहित्यकार ग्रे की रचना फिलोसफर का हिंदी अनुवाद जो है किस नाम से किया है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चौदह है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ग्रे की रचना है, अंग्रेजी साहित्यकार माने जाते हैं और इनकी रचना है फिलोसफर, जिसका इन्होंने हिंदी अनुवाद किया है दर्शन शास्त्र नाम से, विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। कश्मीर सुषमा किसकी रचना है? तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, कश्मीर सुषमा, तो आपका सही आंसर होगा श्रीधर पाठक की रचना मानी जाती है, तो विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें यहाँ पर कि यहाँ पर पूछा है शिशिर सुषमा किसकी रचना है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, महत्वपूर्ण है और आपका सही आंसर है सोलह का विकल्प नंबर बी राइट आंसर होगा राधा चरण गोस्वामी आपका बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया राइट आंसर होगा। यहाँ पर पूछा है इनमें से कौन सी रचना श्रीधर पाठक की है? भारत संगीत है, भारत दुर्दशा है, या भारत प्रशंसा है, या भारत गीत है? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का सही आंसर है भारत प्रशंसा आपका राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर बी राइट आंसर यहाँ पर है। श्रीधर पाठक की रचना है कौन सी है? उजड़ा ग्राम का रचना काल क्या माना जाता है? उजड़ा ग्राम ये इनकी रचना मानी जाती है श्रीधर पाठक की, और इसका जो रचना काल माना जाता है वह अठारह सौ नवासी ईस्वी माना जाता है। तो विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। श्रीधर पाठक की रचना है श्रांत पथिक का रचना काल क्या माना जाता है? क्वेश्चन नंबर उन्नीस है और उन्नीस का आपका जो सही आंसर है, उन्नीस का राइट आंसर है उन्नीस सौ दो ईस्वी इसका जो है रचना काल माना जाता है। बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन, श्रीधर पाठक की रचना है एकांतवासी योगी और इसका रचना काल माना जाता है उन्नीस अठारह सौ छियासी, उन्नीस अठारह सौ नवासी, उन्नीस सौ दो, उन्नीस सौ पाँच, तो अठारह सौ छियासी एकांतवासी योगी का रचना काल माना जाता है। ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, किसकी रचना है? एकांतवासी योगी, एकांतवासी योगी रचना है श्रीधर पाठक की। श्रीधर पाठक का निधन कब हुआ? महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका सही आंसर होगा श्रीधर पाठक का निधन हुआ कब? उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में। उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में श्रीधर पाठक का निधन हुआ है। अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ इकसठ ईस्वी में इनका जो है जन्म हुआ था। किनका? श्रीधर पाठक का। जन्म कहाँ पर हुआ था इनका? इनका जन्म हुआ था जोंघरी आगरा में। आगरा में इनका जन्म हुआ था श्रीधर पाठक का। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। तो इस प्रकार यहाँ पर अपन ने देखे हैं श्रीधर पाठक जी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह के बहुत सारे वीडियो आने, आने वाले हैं सभी कवि और लेखकों से संबंधित। और इसी के साथ आपके लिए self study classes ऐप भी डाउनलोड करना है, जहां पर आपके लिए हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स, हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज और आपके लिए यहां पर ऑफर भी चल रहा है, तो इस ऑफर का लाभ लें। हिंदी साहित्य से संबंधित आप जो भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं जिसमें हिंदी साहित्य पूछा जाता है, तो self study classes app download करिए। यहाँ पर आपको बहुत अच्छे तरीके से जो है यहाँ पर कोर्स उपलब्ध है हिंदी साहित्य का। तो प्ले स्टोर पर जाइए, self study classes app download करिए और यहाँ पर सप्ताह में दो दिन जो है फ्री ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज भी कराई जाती है हिंदी साहित्य की, जहां पर आप यहां पर भाग भी ले सकते हैं इस ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज में। तो चाहिए यहाँ पर, यहाँ से जाइए आप self study classes app download करिए प्ले स्टोर से और अपनी तैयारी को अच्छे से कर सकते हैं Self Study Classes ऐप के माध्यम से। तो इस प्रकार आज की वीडियो में सभी लोगों के लिए बस इतना ही, और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।